गम की मारी है बुचर किसी से बात नहीं करती ना ठीक से खाती है ना पीती है और दिन भर मदरसे में काम करती रहती है या फिर इबादत करती रहती है करती है बुचर करती रहती है बुचर करती है करती है न वो कहीं आती है न जाती है जमीन के सोती है करती ही बुचर करती है वो करती है झाल झाल जाल . Aset, जर जो वाख वाख गोट्समिम अफसमें, टोरी पवसिली गुटने गुटने हुआ हुआ प्रशान वो लाल चौक वाले मदरसे को दसलाग रुपे कर डोनेशन भीज दीजिए अब में के नाम से लाल चौक वाले मदरसे में गया था वहाँ एक बेदब लड़की ने दिमाग खराब कर दिया जीन्स बाहन कर घुम रही थी मदरसे में जैंबे उस मदरसे में महरबान हो रहे हैं कई जोया तो वापस नहीं आके जलो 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 जली चलो यहाँ कर दो करुव कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 हुआ! हुआ हुआ है! किसमत काली हो जोया! मौत तो सबको आती है पर इश्क में शहीद कोई कोई ही होता है! यह अनार कली तो दिवार में चुन गए! अब शहजादे की मलिका तो हमें ही बनना होगा! जी ठीक है! जी ठीक है! हमें खुद जाके हुमेरा को ले आना चाहिए था! अबू आप जानते हैं कि पुलिस इस बात के लिए राजी नहीं है! आपने खुद में उनसे बात करी थी! मना कर दिया था उन्होंने! तो एंश्योर कि हुमेरा घर सेफली पहुंच जाए वो खुद उसे यहां तक आके छोड़ना चाहते! हमें तो इस बात पर हैरानी हो रही है! कि हुमेरा शेर के बारी एक हॉस्पिटल में थी! पर पुलिस अब तक उसका पता नहीं लगा पाए! मैंने इस बारे में बात की थी! उन्हेंने कहा कि एक्सिटन की जगह पर बड़ी अफ्रा तफ्री थी! लोग को अलग-अलग हॉस्पिटल पहुचाया जा रहा था! इसी बीच वो मेरा को भी हॉस्पिटल पहुचाया गया! लेकिन बेचारी तब तक बहोई शुजोकी थी! अब ना वो किसी से कुछ कहा पा रही थी! ना किसी को ये पता चल सका कि वो है कौन! इस्पेक्टर साम मेरी बच्चे! आपकी बच्ची बाहर उसे अंदर लाए जा रहा है! एक एक मिट! एक बाद और! वो अभी तक इस सदमे से बाहर भी ने निकलिये! और कुछ बोल भी ने रही है! छोल आपकी ऑफ़ है वो मेरी बच्ची! कि आपका भीजवाया चेक मुझे मिल गया आपका बहुत बहुत शुक्रिया अगर जोया को किसी चीज की जरूरत होगी तो प्लीज मुझे बता दीचेगा हमने कहा ना उसे अपने लिए कुछ भी नहीं चाहिए यहां वो इतना काम करती है कि उसे कहा कि इसकी अवस भी कुछ पैसे ले लिया करे और उस बच्ची ने साफ मना कर दिया क्या मैं उनसे एक बार मिल सकता हूं बस एक बार अगर आप उनसे जाकर पूछ लेंगी तो हमने उसे बताया था कि आप उसे मिलने आए और उसनों मिलने से इंकार कर दिया साहब वो आप से तो क्या किसी से भी मिलना नहीं चाहती शुक्रिया अल्ला हाफिस अल्ला हाफिस अजय कंश्रे ली मिलना नहीं नहीं चाहती है हाफिस क्वंस करना नहीं शुक्रिया अल्ला हाफिस क्या क्या को वड़ने चाहती है झाल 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 झालिए हुए रजस्टी टुख जाल झाल जो या जो या जो या जो या यह क्या कर रहे हैं आप रुखे रुखे आउ बिल्ट बेटो अल्ला का लाख लाख शुक्र कि तुम वापस आगे कितनी कमजोर हो गई है भापी मेरे ख्याल से हमें इन्हें आराम करने देना चाहिए कितनी ठकी भी लग रही है हाँ हाँ आराम तो करेगी पर उससे पहले उससे पहले कुछ इसको खिला देते हैं नुजद जूस दो इसको बाजी तुम्हें अंदाजा भी है पिछले एक महिने से हम सबकी क्या हालत है तुम्हें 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 डराई दिया था कुछ खालो बिटा उसके पाद आराम कर लेना है जी नहीं बस हो गया अब हमें घर जाना चाहिए कि यह क्या कह रहे हु तुम बटा यह तुम्हें यह तुम्हारा ही घर तो है उमेरा कुम्हें तुम्हें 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 तुम् मेरी बच्ची तुम हो मेरा हो जी आपको प्रम हुआ है पीरा नाम तो रजनी है तुम क्या करें हो मेरा नहीं हम रजनी है रच्नी शुक्ला प्रम हो मेरा नहीं हो मेरा नहीं हुआ है आई देखिये ज़र क्या हुआ इने यह सब हुआ कैसे किसी ने कुछ नहीं देखा जे नहीं किसी ने कुछ नहीं देखा अब तो जब यह होश में आएगी तो यही बता सके कि क्या हुआ रात बहुत हो गई है आपको जाना पड़ेगा असत सहाब यहां का रूल है एरात को बाहर का आदमी कोई नहीं रुख सकता बाफ कीजिए आपको जाना पड़ेगा लेकिन जोया यह महफूज नहीं है आप जोया की फिक्र मत कीजिए हम उसका पूरा ख्याल रखेंगे फिक्र मत कीजिए हम उसका पादे थे ईखेंगे कर दो कर दो कि जी ठीक कि क्या खा डॉक्टर ने दॉक्टर साब हमेरा को देखने आ रहे हैं थोड़ी दिर में अच्छा डॉक्टर साब ने हम सब के लिए चीज कहेंगे उनका कहना है कि हमें किसी भी तरह से हमेरा को कोई भी स्ट्रेस नहीं देना है अगर वो यह कह रही है कि वो रजनी है तो हमें फिलाल के लिए यह मान लेना है कि वो रजनी है सिर्फ उसके लिए अब वो डॉक्टर साब यह कह रहे थे कि हमेरा एक्सिदेंट के बाद एक बहुत लंबी बेहोशी में थी और आम तोर पर इतनी लंबी बेहोशी के बाद इंसान थोड़ा अजीब सा बरताफ करता है अरे पर अब मेरा ऐसी कब तक रहेगी फिलाल कुछ कहा नहीं जा सकता लेकिन वो तो अपने घर जाने की जिद कर रहे है अब ऐसे में हम उसे क्या कहें भापी, हो नहो ये हमारी हमेरा नहीं है ये कोई हमशकल है शिरीन ये मजाक नहीं है कैसे बाते कर रही हो तुम मैं अपनी भच्ची को नहीं पहचानूगी क्या माने लेकिन जी रात हो गई है क्या आप लोग हमें घर पोचा देंगे पेटा, पहले थोड़ी देर और आराम कर लो जी नहीं माची हमारा घर जाना बहुत जरूरी है विक्रम अपारे रहा देख रहे होंगे विक्रम? जी विक्रम शुक्ला हमारे पत्ती